15 अगस्त को pmmodi ने gati shakti स्कीम की लॉन्चिंग की थी, जिसका इंप्लीमेंटेशन पिछले सप्ताह हुआ। और gati shakti अपने देश की रूपरेखा, इंफ्रास्ट्रक्चर को किस रूप में बदलेगी, इस वीकली फंडा में हम लोग यही डिस्कस करेंगे। किस तरह से देश की निर्माण में gati shakti national masterplan जो आया है gati shakti का, वो किस तरह से नींव रखेगा एक महत्वपूर्ण, एक बड़े भारत के निर्माण में, ये हम लोग आज के इस प्रोग्राम में देखेंगे। आगे देखने से पहले काइंडली सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ है तो thank you very much. Bell icon भी जरूर दबाएँ ताकि तमाम नोटिफिकेशन हर वीक में जो तीन चार वीडियो डाली जाती है नई, उसके बारे में आपको जानकारी मिल सके। Thank you very much. नमस्कार, आज फिर वीकली फंडा में आपके सामने आया हूं और आज के वीकली फंडा में दो विशेष इंफॉर्मेशन लेके आया हूं। एक तो इंफॉर्मेशन है, दूसरी एनालिसिस करूंगा दूसरे पॉइंट का। पहला पॉइंट, भारतवर्ष ने सौ करोड़ कोविड वैक्सीन का जो टारगेट लिया था वो पहला पड़ाव पूरा किया। सौ वैक्सीनेशन कंप्लीट हुए। निश्चित रूप से एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। इतने छोटे समय में और अपने जैसे कंट्री में इस चीज को अचीव करना सचमुच में सराहनीय है। तो सारे के सारे मशीनरी, सारे के सारे हेल्थ केयर वर्कर्स, उन सारे लोगों को सचमुच में बहुत बहुत धन्यवाद के पात्र हैं जिन्होंने जी तोड़ मेहनत करके सौ करोड़ के इस आंकड़े को पहुंचाया है। निश्चित रूप से ये हेल्थ के एंगल से, लाइफ के एंगल से बहुत ही महत्वपूर्ण है, मगर इकोनॉमी के एंगल से भी उतना ही बड़ा महत्वपूर्ण कदम है। क्यों कि जो जो कोरोना के वैक्सीनेशंस लोगों तक पहुंच रहे हैं, जो जो उन लोगों की कॉन्फिडेंस बढ़ रही है, उनको रीअश्योरेंस मिल रहा है कि अब उन पे कोरोना का उत्पात उतना बड़ा नहीं होगा, तो तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज भी बढ़ रही है। और आने वाले दिनों में हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि कोरोना के वैक्सीन्स कंप्लीट होते होते निश्चित रूप से देश की इकोनॉमिक एक्टिविटीज भी अपने चरम पे पहुंच जाएगी। और ये एक अच्छा कदम है जिसके लिए सचमुच में सारे स्टेक होल्डर, इंक्लूडिंग सारे प्राइम मिनिस्टर्स की लीडरशिप में सारे मिनिस्टर्स को धन्यवाद के पात्र हैं, सारे स्टेट धन्यवाद के पात्र हैं और सारे हेल्थ वर्कर जो इस काम में जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद। वीकली फंडा का दूसरा टॉपिक जिसकी अनाउंसमेंट प्राइम मिनिस्टर ने 15 अगस्त को ही किया था, gati shakti स्कीम, gati shakti, जिसके अंतर्गत national masterplan भी अनावरण किया गया। national masterplan जो कि 100 करोड़ का है, जिसे gati shakti यानी कि देश के अलग-अलग इंफ्रास्ट्रक्चर, अलग-अलग डेवलपमेंट को एक अच्छी सी एक प्लेटफॉर्म मिले और एक साथ मिलके सारे लोग बढ़ें, इसके लिए एक कोशिश की गई और उसकी एक मास्टर प्लान सामने लाया गया। और उम्मीद की जा रही है इसके आने से जो अपने देश में परेशानियाँ होती हैं, छोटे-छोटे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने में भी जो दिक्कतें आती हैं वो इससे दूर होगी। सबसे बड़ा काम किया गया कि इसको कंप्लीट gati shakti को डिजिटल प्लेटफॉर्म पे लाया गया। डिजिटल प्लेटफॉर्म का मतलब होता है कि सारी चीजें एक ही डिजिटल प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हैं। आज के डेट में तकरीबन 15-16 मिनिस्ट्रीज जिनके काम अलग-अलग होते हैं, central as well as state, जिनके इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के अलग-अलग स्कीमें चलती हैं, सबको एक प्लेटफॉर्म पे लाया गया ताकि सारे लोग मिलके एक साथ काम कर सकें। हम आप इस चीज़ को देखते हैं और झेलते भी हैं कई बार कि एक रोड बन जाता है और रोड के बगल में पता चलता है कि फिर से खुदाई हो रही है या रोड के बीचों बीच खुदाई हो रही है। क्यों खुदाई हो रही है? तो उससे पाइपलाइन जाने हैं। किस चीज़ की पाइपलाइन जाने हैं? तो कभी पा-, पानी के पाइपलाइन जाने हैं, तो कभी गैस के पाइपलाइन जाने हैं, तो कभी किसी वायर के पाइपलाइन जाने हैं, ऑप्टिकल फाइबर के पाइपलाइन जाने हैं। मगर इन सबको एक साथ जोड़ के कि जब भी एक कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो तो सारे स्टेक होल्डर एक साथ मिलके काम करें ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट फास्ट हो सके, स्मूथ हो सके और बार-बार उसे डिस्टर्ब होने की जरूरत नहीं पड़े। जैसा कि मैंने कहा कि 15 से 16 सेंट्रल गवर्नमेंट के मिनिस्ट्रीज को एक साथ इस प्लेटफॉर्म पे लाया गया, क्योंकि सारे मिनिस्ट्रीज के अपने-अपने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स चलते हैं, मगर वो जब साथ मिलके करेंगे तो एक दूसरे के लिए दिक्कतें पैदा नहीं करेंगे, बल्कि एक साथ मिलके करेंगे तो आसानी होगी और प्रोजेक्ट भी फास्ट होगा। और चूँकि डिजिटल प्लेटफॉर्म पे रखा गया है तो सारी चीजें ट्रांसपेरेंट होंगी, सारे स्टेक होल्डर हर चीज को नजदीकी से देख भी सकते हैं। सारे सैटेलाइट पिक्चर्स, एक एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के सैटेलाइट पिक्चर्स अवेलेबल कराए गए ताकि कराए जाएँगे, ताकि उस सारी चीजों को लोग देख सके और बिफोर हैंड ही उसकी प्लानिंग कर सके। इसकी सबसे बड़ी जो बेनिफिट होने वाली है, इंफ्रास्ट्रक्चर तो फास्ट होगा ही, जिससे निश्चित रूप से व्यापार में बहुत बेनिफिट मिलने वाला है, क्योंकि अभी भी देखा जा रहा है अपने देश में लॉजिस्टिक टाइम बहुत ज़्यादा है, लॉजिस्टिक के खर्चे भी बहुत अधिक हैं। माना जा रहा है कि जब भी कोई सामान हम देश के एक कॉर्नर बनाते हैं और दूसरे कॉर्नर में भेजना होता है या विदेशों में उसे हमें भेजना होता है तो लॉजिस्टिक की बहुत बड़ी परेशानी है, क्योंकि अल्टीमेटली वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट नहीं है, तो इसके कारण टाइम भी लगता है और कॉस्ट भी बहुत इन्वॉल्व होता है। तो उसको भी रिड्यूस करने की कोशिश इसके माध्यम से की जा रही है ताकि एक कोऑर्डिनेटेड वातावरण तैयार हो सके। एग्जाम्पल के तौर पे रोडवेज के अंदर, रेलवेज के अंदर, शिपिंग्स के अंदर, हर चीजों में एक कोऑर्डिनेशन हो, वाटरवेज के अंदर एक कोऑर्डिनेशन हो, ताकि एंड यूजर तक चीजें आसानी से पहुँच सकें, सामान पहुँच सके, ताकि इससे व्यापार भी बढ़े और कन्वीनियंस भी बढ़े। और इस तरह से अगर इकोनॉमिक एक्टिविटीज बढ़ेगी तो देश के अंदर तो एक माहौल बनेगा ही बनेगा, और भारत का जो एक सपना है कि हम एक इंपोर्ट करने वाली कंट्री की जगह एक बड़ी एक्सपोर्ट करने वाली कंट्री बन सके, उसमें भी मदद मिलने वाला है।
तो ये सारे के सारे जो एक एक एवरेज कहा जा रहा है कि हमारे यहाँ अभी भी लॉजिस्टिक कॉस्ट जो है तकरीबन 12-13 परसेंट के आसपास आता है। गवर्नमेंट की कोशिश है कि किसी तरह से उसको घटा के जो इंटरनेशनल प्रैक्टिस है कि 5-6 परसेंट से अधिक लॉजिस्टिक कॉस्ट ना हो, तो उस पर लाने की कोशिश जारी है और उम्मीद करते हैं कि national master plan जो कि इससे पहले national infrastructure project जो आए थे, ये दोनों मिलके जब साथ काम करेंगे और कंप्लीट डिजिटल प्लेटफॉर्म पे सारे central government and state machineries जब साथ साथ काम करेंगी तो ये जल्द पूरा हो सकता है। तो निश्चित रूप से स्वागत योग्य है national master plan gati shakti के नाम से, और ये उम्मीद करते हैं कि देश के जो एस्पिरेशंस हैं इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को लेके वो फास्ट होगा, पूरा होगा और बेहतर होगा। इसी के साथ साथ हम लोग इस तरह के जितने भी कार्यक्रम सरकार लाती है उस पर पैनी नज़र तो रखते ही रखते हैं, मगर साथ ही साथ इसमें जो बेहतर हो रहा है उसको स्वागत भी करते हैं और निश्चित रूप से उसमें लगातार जो इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है वो भी देर सवेर हमें सरकार को सजेस्ट भी करने होंगे। तो मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो भी हमारे दर्शक हैं कि इस gati shakti के माध्यम से किस तरह से और बेहतर किया जा सकता है, अगर आपके पास भी कोई सजेशन हो तो सरकार तक जरूर पहुंचाइए ताकि इसे बेहतर ढंग से कंप्लीट भी किया जाए, पूरा भी किया जाए और बेहतर भी बनाया जाए। तो निश्चित रूप से आज के नए जो वीकली फंडा है इसमें यही दो टॉपिक, पहला कोरोना का वैक्सीनेशन और दूसरा gati shakti, इसके माध्यम से आज का वीकली फंडा कंप्लीट करता हूं। आने वाले दिनों में हम लोग अलग-अलग टॉपिक पर इसी तरह से वीकली फंडा में आते रहेंगे, मिलते रहेंगे और नई-नई जानकारियां आप लोग के साथ शेयर करते रहेंगे। आपके मन में कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो, कोई विशेष जानकारी आप चाहते हो तो काइंडली हमारे यूट्यूब कमेंट बॉक्स में आए और कमेंट करें ताकि उस पर भी मैं आपको जानकारी निकाल के लाके देने की कोशिश करूंगा। So thank you very much once again, नमस्कार।